हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल mrAtalk में। मेरा नाम है अंकित और दोस्तों अगर आपका चैनल भी YouTube ने डिलीट कर दिया है, रिमूव कर दिया है, तो आप रिकवर कैसे कर सकते हो? जी हाँ दोस्तों, रिकवर करना इजी नहीं है, लेकिन आप कोशिश कर सकते हो। अगर आपने कोई गलती नहीं की है तो YouTube आपका चैनल वापस ज़रूर करेगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसा भी मेरे साथ ही हो चुका था। जो आप चैनल देख रहे हो अभी, यही चैनल YouTube ने डिलीट कर दिया था, लेकिन मैंने भी मेहनत की और यहाँ पर मेरा जो चैनल है वो वापस आ गया दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपका चैनल रिमूव हो जाता है एक बार YouTube से, तो आपको ये नहीं मानना है कि आपका चैनल परमानेंटली डिलीट हुआ है। YouTube उसको रिव्यू करने के लिए उसको सस्पेंड करता है। अगर उसको गलती लगता है तो ही वो रिमूव करता है परमानेंटली, ठीक है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या-क्या स्टेप्स करने हैं, तो आपका चैनल है वो वापस आने के पॉसिबिलिटीज़ थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी दोस्तों। क्या दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मुझे YouTube का एक मेल आया, यहाँ पर लिखा है YouTube remove your content, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पर देखो ये एक मेरा वीडियो था ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड, तो YouTube ने यहाँ पर मुझे एक स्ट्राइक दिया था, ठीक है। लेकिन वो स्ट्राइक किसका था वो मुझे नहीं पता था, इसीलिए मेरे पास इस वीडियो का बैकअप था। मैंने बार-बार इस वीडियो को देखा, मुझे लगा कि मैंने कोई यहाँ पर गलती नहीं की है, ठीक है दोस्तों। पहले तो आपको ये कंफर्म कर लेना है कि आपने कोई गलती की है या नहीं। ये आपको कब पता चलेगा कि अगर आप अपने वीडियो का बैकअप रखते हो, ठीक है। तो दोस्तों बैकअप ज़रूर रखें अपने वीडियो का। ये इस तरह का अगर आपके साथ प्रॉब्लम होता है तो आपको बैकअप काम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये मुझे देखो harassment and threat and cyber bullying policy, यहाँ पर ये पॉलिसी लगी है मेरे पे और मेरा जो वीडियो है वो डिलीट कर दिया है। तो वीडियो यहाँ पर मेरा डिलीट हो जाने के बाद मैंने इसको रिव्यू करने के लिए भेजा था। यहाँ पर देखो review your content with our policy, ठीक है। यहाँ पर मैंने अपील डिसीजन को चेंज करने के लिए यहाँ पर क्लिक here पे क्लिक किया था, ठीक है, और मैंने उसको वापस अपील किया था। तो यहाँ पर ये अपील रिजेक्ट हो चुकी थी मेरी। अगर अपील रिजेक्ट होती है तो आपका जो YouTube channel है वो सस्पेंड होता है, रिव्यू में जाता है, लेकिन परमानेंटली डिलीट नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बाद मुझे एक मेल आया, तुरंत मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ मुझे कब आया। देखो यहाँ पर, ओके, अपील रिजेक्ट होने के बाद तुरंत मुझे ये मेल आ गया कि mister Atalk we have removed your channel from YouTube. देखो यहाँ पर डेट क्या है, दिसंबर 14 2021 को मेरा चैनल है वो सस्पेंड हो चुका था। ठीक है दोस्तों, सेम उसी दिन जब मुझे स्ट्राइक आया और मैंने रिव्यू में भेजा तभी। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको कुछ डिटेल्स दी गई होगी, यहाँ पर आपको नीचे आना है। यहाँ पर देखो डिटेल दी गई है कि अगर हम गलत है, मतलब कि YouTube गलत है, यहाँ पर कोई मिस्टेक हो रही है YouTube से, तो यहाँ पर आप क्लिक here करके आप अपनी अपील डाल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर कुछ लिखने के लिए आपको एक मौका दिया जाता है कि हम अगर हमारी तरफ से, मतलब कि YouTube की तरफ से कोई गलती हुई है तो आप यहाँ पर क्लिक here करके उसको बता सकते हो। तो उसके ठीक नीचे यहाँ पर आपका जो youtube channel है उसका URL है, तो इस URL को आपको कॉपी कर लेना है और अपील हियर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर है वो अपील फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप अपना नेम लिख दोगे। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको नेम लिखना है, यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी लिखना है। यहाँ पर अगर आप दूसरा कोई ईमेल आईडी यूज़ करते हो तो वो भी यहाँ पर आप लिख दो। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अपनी चैनल का यूआरएल जो डाल देना है, जो हमने पेस्ट किए, कॉपी किया था। ठीक है, ये सारी डिटेल्स डालने के बाद यहाँ पर कंटेंट डालना है आपको। तो दोस्तों कंटेंट क्या डालना है, यहाँ पर आपको कहीं से भी कोई भी कंटेंट है वो कॉपी नहीं करना है दोस्तों। YouTube टीम को ये लगेगा कि सारा फॉर्मेट है वो कॉपी होके आ रहा है, चैनल का यूआरएल ही अलग है सिर्फ, बाकी सारा कंटेंट एक ही तरह का आ रहा है, तो इग्नोर कर देगा YouTube, ये देखेगा नहीं। तो आपको अपनी तरफ से यहाँ पर लिखना है कि मैंने ये यहाँ पर कोई गलती नहीं की है, मेरा चैनल है वो मुझे वापस दे दो। यहाँ पर अगर कोई गलती की है मैंने तो आप मुझे बताओ, मैं आगे से ध्यान रखूँगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ है, यहाँ पर आपको, आपने अगर गलती की भी है तो आपको अपनी गलती माननी नहीं है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये पहला स्टेप है। ठीक है, आपको अड़े रहना है कि मैंने कोई गलती नहीं की है, मुझे मेरा चैनल वापस चाहिए। और आप यहाँ पर अपने हिसाब से कोई भी वेरिएशन कंटेंट लिख सकते हो दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो ये फॉर्म है वो अपलोड हो जाएगा, मतलब कि सेंड हो जाएगा YouTube टीम को। ठीक है, तो यहाँ पर बैक हम चले जाते हैं पहले, और यहाँ से आपको एक नोटिफिकेशन आएगा, सॉरी ईमेल आएगा। तो ईमेल में क्या लिखा होगा, यहाँ पर YouTube अकाउंट की तरफ से आपको ईमेल आएगा। तो हम इस ईमेल को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर पहला ईमेल आएगा auto generated, we have received your account appeal and will get back you soon. ठीक है, तो उसके बाद आपको वेट कर लेना है तीन या चार घंटे। उसके बाद आपका, आपको एक और ईमेल आएगा। अगर आपका अपील है वो एक्सेप्ट हो जाएगा, ठीक है, तो आपको जो आपका चैनल है वो वापस दे दिया जाएगा। लेकिन अगर आपने गलती की है तो फिर से यहाँ पर ये कंटेंट लिख के आएगा, thank you for your account submission appeal, we have decided to keep your account suspended based. ठीक है, अभी suspended बेस्ड है मेरा अकाउंट, ठीक है, लेकिन परमानेंटली डिलीट नहीं हुआ है, तो मौका है आपके पास, क्योंकि YouTube अभी इसको पूरी तरीके से रिव्यू करेगा, उसके बाद ही आपका YouTube channel है वो वापस देगा। ठीक है, तो ये अपील आपको कब कब करनी है दोस्तों, आपको एवरी वीक ये अपील कर देनी है। कोई कोई लोग ऐसे होते हैं कि इस अपील को बार बार एक ही दिन में करते रहते करते रहते, तो हमेशा उनको यही ईमेल है वो वापस रिप्लाई में, ऑटो रिप्लाई में आएगा, क्योंकि उसका एक टाइम लिमिट होता है। कितना टाइम लिमिट होता है वो नहीं किसी को पता, लेकिन एक वीक या फिर पंद्रह दिन ये लेता है। ठीक है, और उसके बाद आपको इसका रिजल्ट, मतलब कि आपको रिजल्ट देता है कि आपने क्या गलती की है। ये थी पहली चीज़। ओके, उसके बाद दोस्तों क्या करना है, आपको एक और ईमेल करना है। है वो ईमेल किसको करना है, तो यहाँ पर देखो मैं एक और ईमेल ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर ईमेल आईडी भी मैंने दिया है, creator dash support at the rate YouTube dot com. इसको आपको एक और ईमेल कर देना है। इस ईमेल पे आपको मेल करना है, जो भी आपके साथ हुआ है वही चीज़ आपको मेल में, जो आपने अपील में डाला है वही डिटेल्स आप यहाँ पर भी डाल सकते हो दोस्तों। तो इस तरह से आपको ईमेल का वेट कर लेना है जब तक आपको रिप्लाई नहीं आता, या फिर एक वीक के बाद फिर से आपको ये प्रोसेस करना है। ठीक है, यहाँ पर ईमेल का काम अभी पूरा हो चुका है दोस्तों। अगर यहाँ से आपको रिप्लाई नहीं आता है तो आपको क्या करना है, ट्विटर पर चले जाना है। जी हाँ दोस्तों, ट्विटर से YouTube बहुत ही जल्दी से रिस्पॉन्स करता है, तो आपको हमेशा ट्विटर पे भी एक्टिव रहना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, मैंने ट्वीट भी बहुत सारी की है। यहाँ पर देखो मेरा ट्विटर अकाउंट ये मैंने ओपन कर लिया। सॉरी, ट्विटर में यहाँ पर आपको आना है। ट्विटर में देखो यहाँ पर आपको टैग किस किस को करना है, तो यहाँ पर मेन जो है वो है teamyoutube. teamyoutube को आपको टैग करना है। यहाँ से आपको teamyoutube की तरफ से ही रिप्लाई ज़्यादा आएगा दोस्तों, तो teamyoutube को आपको टैग करना है। जो भी आपके साथ हुआ है वो यहाँ पर आपको बता देना है दोस्तों। तो यहाँ पर जैसे आप ट्वीट करोगे और teamyoutube को आप टैग करोगे और आपका कंटेंट आप सही तरीके से लिखोगे यहाँ पर, तो उसका रिप्लाई है वो जल्दी से आता है दोस्तों। तो यहाँ पर देखो teamyoutube की तरफ से मुझे रिप्लाई भी आया है, तो हम नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर देखो मुझे यहाँ पर ऐसा दी, उन्होंने इन्फॉर्म किया है कि हमने ऑलरेडी आपको ईमेल किया है कि आपकी तरफ से क्या गलती हुई है, तो आपको यहाँ पर इस ईमेल वाले ऑप्शन में जाना है। ठीक है, तो और यहाँ पर आपको हमें बताना है कि क्या हुआ है। ठीक है, let us know if you need more help. तो दोस्तों यहाँ पर एक उसका रिप्लाई आया, फिर से उसके उसी रिप्लाई में मैंने यहाँ पर फिर से ट्वीट किया है कि send me the part of video. आपको उसको पूछना है कि मुझे भी ऐसा पार्ट बताओ कि मैंने कहाँ पर गलती की है। तो यहाँ पर YouTube आपको पर्टिकुलर कोई डिटेल शो नहीं करेगा, लेकिन इस तरह से आपको ट्वीट करते रहना है दोस्तों जब तक आपका जो YouTube channel है वो वापस नहीं आ जाता, आपको हार नहीं मानना है दोस्तों। मैंने भी कुछ इसी तरह से किया था और जो भी जो आपने ट्वीट किया है उनको आपको रीट्वीट करवाते रहना है अपने फ्रेंड से, फैमिली से। आप तो रीट्वीट से क्या होता है कि एक इम्प्रेशन ज़्यादा होता है और जो YouTube है वो जल्दी से आपको रिप्लाई भी करता है दोस्तों। क्या दोस्तों, तो यहाँ पर मैंने ये सारी डिटेल्स करने के बाद मुझे जो मेरा चैनल है वो वापस मिल गया। तो मेरा चैनल मुझे कब वापस मिला, तो देखो मेरा चैनल जो 14 दिसंबर को सस्पेंड हुआ था, उसके बाद यहाँ पर मुझे थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ईमेल आया, वापस मिल गया। और यहाँ पर सब्जेक्ट में लिखा होगा YouTube अकाउंट नोटिफिकेशन। अगर इस तरह का ईमेल आता है इस सब्जेक्ट के साथ तो आपको समझ लेना है कि आपका अकाउंट है वो आपको वापस मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको ओपन करके बता देता हूँ। और देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कि we have please to let you know that we have recently reviewed your YouTube account. Uh, after taking another look, we can confirm that is not violence our term and service. ठीक है, तो फाइनली YouTube को ऐसा लगा कि भाई मैंने कोई गलती नहीं की है और मुझे ऐसा लगता है कि मैंने आपका अकाउंट गलती से सस्पेंड किया है, तो अभी मैं आपको वापस दे रहा हूँ। तो दोस्तों बस इतना ही था कि आपको अगर अपना अकाउंट वापस लेना है, आपको अपना YouTube channel वापस लेना है, तो आपको हमेशा एक्टिव रहना पड़ेगा, आपको ट्वीट भी करते रहना पड़ेगा, आपको ईमेल भी करते रहने पड़ेंगे, आपको रीट्वीट भी करना रहना पड़ेगा। दोस्तों अगर आपको कोई भी इश्यू, अगर आपका चैनल भी रिमूव हुआ है तो आप मुझे भी टैग करके मैसेज सेंड कर सकते हो, मैं भी आपको आपकी हेल्प करूंगा जो जितनी बने उतनी। तो दोस्तों अगर आपका जो YouTube channel है वो आप वापस लेना चाहते हो तो आपको यही प्रोसेस करना है, इसके अलावा और कोई प्रोसेस नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करना। Thank you so much for watching.